So hello friends, welcome to my channel. Hope you all are doing absolutely fine. So friends, आज की वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ chandigarh university के एग्जाम पैटर्न के बारे में। जी हाँ, आज की वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाली हूँ कि किस तरीके से chandigarh university में स्टूडेंट्स जो हैं वो एग्जाम देते हैं, क्या कुछ एग्जाम पैटर्न है, किस तरीके से इस यूनिवर्सिटी में जो है वो इंटरनल एंड एक्सटर्नल असेसमेंट को इवेल्युएट किया जाता है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बिकॉज अगर आप लोग chandigarh university में एडमिशन लेना चाहते हैं या आप लोगों ने एडमिशन लिया है तो आप लोगों के लिए ये जानना बहुत ही जरूरी होगा कि इस यूनिवर्सिटी का एग्जाम पैटर्न कैसा है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्द जाके इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड वहीं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैं भी अपने वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स के एम को अचीव कर सकूं। अब अगर बात करें chandigarh university के एग्जाम पैटर्न की, तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देती हूँ कि हर एक कॉलेज एंड हर एक यूनिवर्सिटी में जो एग्जामिनेशन है वो दो कैटेगरी में डिवाइड हुआ है, theoretical examination and secondly practical examination. तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन के बारे में। थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन आपके थ्योरी बेस्ड होता है, जो भी आपके बुक्स हैं, जो भी आपका कोर्स है उसके अकॉर्डिंगली थ्योरेटिकल एग्जामिनेशन चलता है। इसके अंदर भी फर्दर आप लोगों को इंटरनल असेसमेंट आता है एंड एक्सटर्नल असेसमेंट आता है। अब अगर हम बात करें इंटरनल असेसमेंट की, तो इंटरनल असेसमेंट भी कुछ चीजों को इंक्लूड करता है, जैसे कि first hourly test, second hourly test, surprise test, quiz, tutorials and assignments. ये आवरली टेस्ट का मतलब है कि एक वन आवर या फिर टू आवर्स का टेस्ट होता है। ये आपको दो टेस्ट देने पड़ते हैं, ये इंटरनल असेसमेंट के अंदर आता है। अब अगर हम बात करें एक्सटर्नल असेसमेंट की, तो एक्सटर्नल असेसमेंट में जो है आपका हर एक सेमेस्टर के एंड में फाइनल एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया जाता है, जिसके बेसिस पे स्टूडेंट्स को इवेल्युएट किया जाता है, जो कि हर एक कॉलेज में जो है नॉर्मल होता है। बट इंटरनल असेसमेंट जो है वो हर एक कॉलेज जो थोड़ा अपना बहुत मॉडिफाई कर लेता है। अब अगर हम बात करें chandigarh university के इंटरनल असेसमेंट के इवैल्यूएशन की, कि क्या कुछ इन्होंने किस तरीके से वेटेज दी हुई है अपने इंटरनल असेसमेंट को। जैसा कि मैंने आपको अभी ऊपर बताया था कि इसमें टेस्ट होते हैं, मॉड्यूल्स होते हैं, देन आफ्टर दैट आपका सरप्राइज टेस्ट होता है, असाइनमेंट्स होते हैं, इन सब चीजों को जो है वो वेटेज दी गई है। सबसे पहले इंटरनल असेसमेंट आपका फोर्टी मार्क्स का होता है। फर्स्ट आवरली टेस्ट जो कि यूनिट वन कहते हैं, ये छह मार्क्स का होता है। मिड टर्म टेस्ट जिसे कि यूनिट वन या यूनिट टू कहा जाता है, ये ट्वेल्व मार्क्स का होता है। Then second hourly test six marks का होता है। आफ्टर दैट ये चार एलिमेंट्स आते हैं। चार एलिमेंट्स आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हैं, three marks, three marks, four four marks के अकॉर्डिंगली चलता है।
एट द एंड अटेंडेंस चलती है, मोर देन 90% पे अटेंडेंस पे आपको 2 मार्क्स मिलता है। देन अगर मास बंक हो रहा है, यानी कि पूरी क्लास मास बंक पे है, तो माइनस थ्री कर दिया जाता है। एंड टोटल अगर बात करें तो टोटल 40 मार्क्स का यहाँ पे वेटेज गिवन है इंटरनल असेसमेंट को। नेक्स्ट अब इसके बाद अगर हम बात करें प्रैक्टिकल पेपर की, जैसे कि बताया था मैंने आपको कि थ्योरेटिकल एंड प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होता है, तो अगर हम बात करें प्रैक्टिकल पेपर की तो इसमें भी आपका internal assessment and external assessment आता है। इंटरनल असेसमेंट में बेसिकली आपके कोर्स के अकॉर्डिंगली यहाँ पे 10 टू 12 एक्सपेरिमेंट्स होते हैं सेमेस्टर के अंदर, पर सेमेस्टर के अंदर अकॉर्डिंगली स्टूडेंट्स को हर एक एक्सपेरिमेंट को जो है वो प्रैक्टिस करना पड़ता है, परफॉर्म करना पड़ता है। ये इंटरनल असेसमेंट में जो प्रैक्टिकल्स होते हैं ये आपके क्लास के अंदर ही कंडक्ट करवा दिए जाते हैं रेगुलर क्लासेस में। चलिए अब देखते हैं कि किस तरीके से एक्सपेरिमेंट्स को इवेल्युएट किया गया है, उनको वेटेज दिए गए हैं। सबसे पहले कंडक्ट ऑफ द प्रैक्टिकल्स, जितने भी प्रैक्टिकल्स जो हैं वो 12 मार्क्स के आएंगे। आफ्टर दैट वाइवा वो का जो भी आपका वाइवा होगा वो 8 मार्क्स का होगा। रिकॉर्डिंग ऑफ द एक्सपेरिमेंट्स, जितने भी एक्सपेरिमेंट्स करोगे उसकी रिकॉर्डिंग 10 मार्क्स की होगी। आफ्टर दैट टोटल अगर हम देखें तो टोटल 30 मार्क्स का जो है ये आपका इंटरनल असेसमेंट में आपका आता है एक्सपेरिमेंट्स जो है ये। ये तो था इंटरनल असेसमेंट प्रैक्टिकल्स का। उसके बाद आपका एक एक्सटर्नल एग्जामिनेशन भी होता है प्रैक्टिकल्स का, जो भी आप लोग एक्सपेरिमेंट परफॉर्म करते हैं आपको कहा जाता है कि आपको उसकी रिकॉर्ड करना है, यानी कि डिटेल्स रिकॉर्ड करनी है। जिसके बाद फिर आपका वाइवा होगा। वाइवा में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके एक्सपेरिमेंट के बेसिस पे। ये बेसिकली एक्सटर्नल एग्जामिनर आता है, वो आपसे कंडक्ट करवाएगा, जो भी आपको प्रैक्टिकल कहेगा, एक्सपेरिमेंट कहेगा, आपको करना है। अब अगर हम बात करें कि प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन के मार्क्स किस तरीके से एक्सटर्नल में दिए गए हैं, तो सबसे पहले है conduct of experiment job preparation. जो भी आप प्रैक्टिकल कंडक्ट करोगे वो 20 मार्क्स का है, यानी कि एक्सपेरिमेंट करोगे 20 मार्क्स का है। आफ्टर दैट जो भी आप लोग आंसर शीट पे रिकॉर्ड करोगे वो 10 मार्क्स का है। देन उसके बाद 10 मार्क्स का आपका वाइवा एग्जामिनेशन होता है, टोटल 40 मार्क्स का है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो जिसमें कि मैंने आपको बताया किस तरीके से chandigarh university में एग्जाम होता है, क्या एग्जामिनेशन पैटर्न है। स्टिल जो भी डाउट है comment सेक्शन में पूछ सकते हैं। At the end if you like this video don't forget to the like button and do subscribe to my channel.